दोस्तों आरबीआई और National Payment Corporation of India ने यूपीआई ट्रांजैक्शन से होने वाले बर्डन को कम करने के लिए उसका एक सब्स्टिट्यूट निकाला जिसका नाम है upi lite. upi lite एक प्रकार का वैलेट है जिसमें आप लोग लगभग 2000 तक का अमाउंट इसमें रख सकते हैं। ये एक प्रकार का वैलेट है जिसमें ट्रांजैक्शन करने के लिए आप लोगों को यूपीआई पिन डालने की आवश्यकता नहीं होती है। आप लोगों को बस स्कैन करना होता है या फिर मोबाइल नंबर डालना होता है और वेरीफाई होने के बाद, अमाउंट डालने के बाद कंफर्म पेमेंट जैसे ही करते हैं आप लोगों का पेमेंट हो जाता है। एक स्टेप जो आता है यूपीआई पिन डालने का, ये आप लोगों का इसमें नहीं आएगा। सबसे पहले ये जो वैलेट है ये आप लोगों को भीम एप्लीकेशन में देखने को मिला। इसके बाद ये आप लोगों को पेटीएम एप्लीकेशन पर देखने को मिला। इसके बाद अब ये आ चुका है PhonePe Application में। अब PhonePe Application में आप upi lite सर्विस को किस प्रकार से इस्तेमाल कर सकते हैं, आज के इस video mein मैं आप लोगों को दिखाने वाला हूं स्टेप बाय स्टेप किस प्रकार से आप लोगों को सेटअप करना है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा फॉर मोर अपडेट्स। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को अपना PhonePe Application ओपन कर लेना है। इसमें आप लोगों को इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिलता है। अगर आपका PhonePe Application अपडेटेड नहीं है तो इस प्रकार का आप लोगों को यहाँ पे देखने को मिलेगा get more with new update, we have enhanced the app and added some new and exciting features. यहाँ पे कहा गया है कि हमने इस एप्लीकेशन को इन्हांस्ड कर दिया है, इसको और थोड़ा सा अच्छा बना दिया है और कुछ नए फीचर्स भी ऐड कर दिए गए हैं जिसमें upi lite feature आप लोगों को देखने को मिलेगा। सो अगर आपने अभी तक अपने PhonePe Application को अपडेट नहीं किया है तो आप लोग अपडेट कर लेंगे। यहाँ पर आप लोगों को डाउनलोड का बटन देखने को मिल रहा होगा, इस पर आप डाउनलोड कर देंगे। अगर आप में ये पॉपअप नहीं दिख रहा है आपके PhonePe Application में तो आप लोग PhonePe Application को गूगल प्ले स्टोर से भी इस प्रकार से अपडेट कर सकते हो, जिस प्रकार से आप लोग देख पा रहे यहाँ पे अपडेट आया हुआ है। सो यहाँ पे आप जैसे ही अपडेट के बटन पे क्लिक करोगे तो ये अपडेट हो जाएगा। ओपन करते ही दोस्तों आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे आप लोगों को कहीं पर भी फ्रंट पेज में आप लोगों को upi lite का ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। सो इसके लिए आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे आप लोगों को चेक बैलेंस का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, इस पर आप लोगों को सिंपली क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आप लोगों के सामने यहाँ पे देखने को मिल जाएगा दोस्तों प्रीपेड बैलेंस का यहाँ पे एक सेक्शन दिया गया है upi lite का, जो कि नया अभी ऐड किया गया है। तो इस पर आप लोगों को सिंपली क्लिक करना है। इसमें सबसे पहले दोस्तों आप लोगों को देखने को मिलता है why use upi lite. यहाँ पे सबसे पहले आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, बताया गया है super fast payment with zero failure, मतलब कि यहाँ पे कहा गया है कि सुपर फास्ट आप पेमेंट कर सकते हो विथ जीरो फेलर्स, मतलब आप लोगों का पेमेंट जो है ना, जो पेंडिंग हो जाता है या फिर कैंसिल हो जाता है किसी भी रीजन से, वो यहाँ पे देखने को बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे एक्सेप्टेड एवरीवेयर लाइक यूपीआई, ये जो है हर जगह एक्सेप्टेड है। आप लोग यूपीआई पेमेंट जिस प्रकार से करते हो उसी प्रकार से ये भी हर जगह एक्सेप्टेड है। ठीक है, इसके बाद वन क्लिक पेमेंट एक्सपीरियंस आप लोगों को देखने को मिलता है। अगर आप 200 तक का पेमेंट करते हैं तो आप विदाउट यूपीआई पिन यहाँ पे कर पाएंगे। ठीक है, यहाँ पे आप लोग इस वैलेट के अंदर आप लोग 2000 तक का अमाउंट ऐड कर पाएंगे और एनी टाइम आप इसे विड्रॉ कर सकते हो विथ नो चार्जेस। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इंस्टेंट ट्रांसफर दिया गया है विथ नो चार्जेस, यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा। सो यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, इंटर अमाउंट का ऑप्शन पे आप जितना भी अमाउंट इस वैलेट के अंदर ऐड करना चाहते हो यहाँ पे सिंपली आप लोगों को टाइप कर देना है। इसके बाद ऐड मनी का जो ऑप्शन है यहाँ पे देखने को मिल रहा है, इस पर आप लोगों को सिंपली क्लिक कर देना है। दोस्तों हमने upi lite के अंदर उन्नीस रुपये का जो अमाउंट है हमने यहाँ पे ऐड कर लिया है। यहाँ पर आप एक रुपये से लेकर दो हज़ार तक का अमाउंट ऐड कर पाएंगे, आप जितना भी चाहें कर सकते हैं। यहाँ पे हमने उन्नीस रुपये ऐड किया है। इसका इस्तेमाल करने के लिए आप लोगों को सिंपली फिर से इंटरफेस पर आना होगा। यहाँ पर आप जिस प्रकार से अपना मोबाइल रिचार्ज करते हैं, डीटीएच, इलेक्ट्रिसिटी या फिर आप किसी को अमाउंट भेजते हैं, तो सेम उसी प्रकार से आप लोग इसका भी इस्तेमाल कर पाएंगे। कैसे करना है तो सबसे पहले मैं आपको एक मोबाइल रिचार्ज के जरिए आप लोगों को मैं इसका इस्तेमाल बताता हूँ। तो यहाँ पे सबसे पहले आप लोग मोबाइल रिचार्ज वाले सेक्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आप लोग यहाँ पे अपना कोई भी एक मोबाइल नंबर चूज़ करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को अमाउंट डालना होगा। इसके बाद सिंपली प्रोसीड टू पे के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों के जितने भी बैंक अकाउंट्स होते हैं सारे आ जाते हैं जो भी आप लोगों के PhonePe Application के साथ लिंक्ड होते हैं। सो यहाँ पे आप लोगों को सिंपली अपने बैंक अकाउंट को चूज़ करना होता है। साथ ही यहाँ पे आप लोग देख सकते हो upi lite का ऑप्शन भी आ चुका है। सो यहाँ पे जो भी बैलेंस हमने ऐड किया था यहाँ पे आप लोग देख सकते हो अवेलेबल बैलेंस। अगर आप दो हज़ार तक का अमाउंट अगर आप ऐड करेंगे तो यहाँ पे अवेलेबल बैलेंस दो हज़ार देखने को मिलेगा आपको। और जो भी, अ, दो हज़ार तक के आप लोगों के ट्रांजैक्शन है वो आप डायरेक्ट यूपीआई ट्रांजैक्शन के थ्रू कर सकते हैं। अगर आप लोग जो है बैंक से करना चाहते हो तो इस पर क्लिक करेंगे। तो हम यहाँ पे बैंक से नहीं करने वाले हैं, हम upi lite के थ्रू करने वाले हैं, तो हम इस पर टिक रहने देंगे, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। इसके बाद सिंपली पे 19 के ऊपर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो दोस्तों आ, हमारा जो पेमेंट है ये हो चुका है, हमारा जो मोबाइल रिचार्ज है ये कंप्लीट हो चुका है। हमें यूपीआई पिन डालने का ऑप्शन बिल्कुल भी देखने को नहीं मिला है। सो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो इसी प्रकार का आप लोग भी ट्रांजैक्शन कर पाओगे। आप लोगों को कुछ नहीं करना है, बस वो एक प्रकार का वैलेट है, उसमें बैलेंस ऐड करना है और आप लोग इस प्रकार से ट्रांजैक्शन कर पाएंगे। लेकिन इसमें जो है ना आप लोगों का फेलियर का, का चांस नहीं रहेगा। इसमें आप सिंगल, आ, क्लिक पर अपना ट्रांजैक्शन कर पाएंगे। इसमें कई सारे फैसिलिटीज़ आप लोगों को देखने को मिलते हैं। आप लोग इवन वो जो बैलेंस है, अ, upi lite के अंदर उसे आप लोग किसी बैंक अकाउंट में भी ट्रांजैक्शन कर पाओगे। सो I hope दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो आपको एक लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है इसी प्रकार के और भी वीडियोस देखने के लिए। सो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में।